हम परेशान हो जाएंगे, कभी रोने का मन करेगा, कभी सर में भारीपन महसूस होगा और कभी थकावट महसूस होगी, कभी ढंग से नींद नहीं आएगी, हम स्ट्रेसफुल फील करेंगे। छुट्टी लिखी, उन्होंने मुझे फ़ोन करके बताया कि आज पाँच दिनों बाद मुझे खाने का स्वाद आ रहा है और अब मुझे अच्छा लग रहा है, मेरा बात करने का मन कर रहा है, और उनकी सगाई भी हुई थी। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे बर्नआउट वर्सेस डिप्रेशन की और क्या इसका कोई लिंक है या नहीं। इसको समझने के लिए पहले हम एग्जाम्पल लेते हैं बर्नआउट के। जैसे कोई एंट्रेंस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहा है, यूपीएससी का एस्पिरेंट है, नीट का मेडिकल स्टूडेंट है, जेईई मेंस का है या किसी और एंट्रेंस एग्ज़ाम का है जो काफ़ी महीनों से लगातार पाँच छः महीने से तैयारी कर रहा है और अगले दो महीने बाद उसका एग्ज़ाम आने वाला है और ठीक एक महीने पहले अब उसका किताब को उठाने का भी मन नहीं करता, किताब भी भारी महसूस होती है, सर में कुछ अजीब सा महसूस होता है। बल्कि कई बार हम एक वर्ड यूज़ करते हैं डीपर्सनलाइजेशन, डी रियलाइजेशन। ऐसा लगता है मेरा सर का साइज़ भी बड़ा बड़ा हो गया है, किताब भी मोटी मोटी हो गई है, उंगलियां मेरी बड़ी बड़ी हो गई हैं। तो इस तरह की फीलिंग्स भी आ सकती हैं और ऐसा लगता है कि जैसे थकावट सी हो गई है। और अगर हम इसके डेफिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जाएँ तो erosion of engagement of work, मतलब जो काम आप कर रहे हैं उसमें आपको मज़ा नहीं रहा। कई बार ऐसा होता है कि आपको लगता है मैं तोड़ रहा हूँ, मैं फोड़ रहा हूँ, मुझे मज़ा आ रहा है, मैं तैयारी कर रहा हूँ और मुझे अच्छा लग रहा है और मेरा रिजल्ट अच्छा आएगा, तब तो बहुत बढ़िया। बट कई बार क्या होता है, वो जो पीक आनी चाहिए थी एकदम टॉप पे, वो पीक पहले ही आ जाती है, फिर उसके बाद डाउन चला जाता है इंसान, जिसकी वजह से परेशानी हो जाती है। हम बाद में बात करेंगे कि इसका हल कैसे निकाला जाए। तो that is also very very important. और ऐसा नहीं है कि एक स्टूडेंट की लाइफ में ही होगा, ये जो है एक फीमेल की लाइफ में भी हो सकता है। जैसे कोविड के टाइम में कोई वर्किंग फीमेल है, वो वर्क फ्रॉम होम भी कर रही है, वो बच्चों को भी संभाल रही है, अपने इन लॉज को भी देख रही है, मेड्स भी नहीं आ पा रही हैं, और जो है हस्बैंड भी अपना काम कर रहे हैं और उनकी भी नीड्स हैं। तो ये सारे की वजह से क्या हुआ था, काफ़ी लोग Burnt Out हो गए थे। उसमें स्पेशली फीमेल्स पे बहुत प्रेशर पड़ा, मेल्स पे भी प्रेशर पड़ा अपने लेवल पे, और किसी को भी अपनी पर्सनल स्पेस नहीं मिल पा रही। एक दूसरे से लोग लड़ रहे हैं, पहले सोच रहे थे कि इसी में मज़ा आएगा, बट ये एक दूसरे से पक गए हैं कि इतनी शक्लें नहीं देखनी हमें एक दूसरे की। तो उसको भी हम Burnt Out की कैटेगरी में ले सकते हैं कि डिसएंगेजमेंट हो गई है, मज़ा नहीं आ रहा है एक दूसरे के साथ में। उसी तरह प्रोफेशनल लाइफ में क्या है कि कोई टारगेट मिला हुआ है आपको साल भर का, आपने आठ नौ महीने उसे बड़े ढंग से किया, आप एकदम टाइम पे जा रहे हैं, बट एंड में क्या हो रहा है, वही काम जो है बहुत बोरिंग लग रहा है। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपको वो काम पसंद नहीं है और आपको वो काम लगातार करना पड़ रहा है क्योंकि आपको कुछ ई एम आईज़ देनी है, आपकी कुछ जिम्मेवारियाँ हैं जिनकी वजह से चाहकर भी आप उस काम को नहीं छोड़ सकते। तो इन सब की वजह से हमें Burnt Out हो सकता है, जिससे हमारे इमोशनल रिस्पॉन्सेज आएंगे, हम परेशान हो जाएंगे, कभी रोने का मन करेगा, कभी सर में भारीपन महसूस होगा और कभी थकावट महसूस होगी, कभी ढंग से नींद नहीं आएगी, हम स्ट्रेसफुल फील करेंगे। कई बार तो ऐसा भी लगेगा कि कहीं शायद मुझे डिप्रेशन तो नहीं हो गया। इसमें एक ख़ास बात है, ख़ास बात क्या है कि डिप्रेशन में और Burnt Out में क्या फ़र्क होता है। जैसे आप बोलते हैं ना चिल आउट करते हैं वीकेंड्स पे, कि जैसे कोई ऑफिस जाता है तो जब वीकेंड मंडे मॉर्निंग्स आती हैं तो प्रॉब्लम्स आती हैं, और जैसे ही सैटरडे इवनिंग होती है आपको रिलैक्स होना फील होने लग जाता है। तो इसका मतलब यह है शायद डिप्रेशन नहीं Burnt Out है, क्योंकि डिप्रेशन के अपने साइंटिफिक क्राइटेरिया हैं जिसके बारे में हम वीडियो में आगे बात करते हैं। तो ये हुआ बर्न आउट। अब अगर हम बात करें डिप्रेशन की, तो डिप्रेशन में तो बहुत ही साइंटिफिक है। डी एस एम फाइव के हिसाब से नौ क्राइटेरिया होते हैं, इसमें से पांच प्रेजेंट होने चाहिए, पांच में से भी दो मेन क्राइटेरिया होते हैं, और वो दो मेन क्राइटेरिया होते हैं, सबसे पहले सैडनेस ऑफ मूड, मन का उदास होना और रोने का मन करना। और कभी कभार तो लोग ये भी शिकायत करते हैं कि मेरा मन करता है मैं रोऊं, बट मैं खुल के रो ही नहीं पाता, अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाता। उसके बाद दूसरा लक्षण होता है anhedonia, loss of interest in previously enjoyable activities. उन चीज़ों में जिनमें पहले मज़ा आता था उनमें भी मज़ा नहीं आता। जैसे जवान लड़के हैं उनका या लड़कियां हैं, उनका मन करता है चलो मॉल घूम के आएँ, थोड़ा ताड़ा ताड़ी करके आएँ, तो वो भी मन नहीं कर रहा। क्रिकेट देखने देखें टीवी पे, वो भी मन नहीं कर रहा। गेमिंग का मन नहीं कर रहा, आपस में दोस्तों के साथ बात करने का मन नहीं कर रहा, फ़ोन पिक करने का मन नहीं कर रहा, अपनी इंस्टाग्राम स्टोरीज डालने का मन नहीं कर रहा, अपने ही बर्थडे पे पार्टी दे के दूसरे लोग खुश हैं, आपको खुशी नहीं मिल रही है, एंड सो ऑन। तो इसका मतलब जिन चीज़ों में आपको खुशी मिलती थी उनमें भी आपको खुशी नहीं मिल रही, या आपको अपने काम में ही सेटिस्फेक्शन मिलती है तो उसमें सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रही। बट जो डिप्रेशन है उसमें सुसाइडल रिस्क भी होता है, मरने के ख्याल भी आते हैं कई बार, नींद उसमें भी ख़राब होती है, खैर नींद तो Burnt Out में भी आपकी ख़राब हो सकती है। उसके अलावा भूख कम या ज़्यादा लग सकती है, गिल्ट फीलिंग आ सकती है, जैसे मेरी गलती है। नॉर्मली क्या होगा, जो Burnt Out होगा वो बाहर के फैक्टर से होगा। आप किसी चीज़ को लेके लगातार कर रहे हैं और कोई स्ट्रेस आपकी लाइफ में जिसको आप मैनेज कर रहे हैं और उसे मैनेज भी कर पा रहे हैं, बट लगातार लंबे समय तक मैनेज करने की वजह से हो सकता है कुछ लोगों का ब्लड प्रेशर बढ़ जाए, कुछ की डायबिटीज़ बढ़ जाए, जैसे फैमिली में कोई बीमारी है तो उसकी वजह से भी लोग जो है थक जाते हैं एक लेवल के बाद कि संभालते संभालते वो सो नहीं पाते ठीक से, पैसों को मैनेज नहीं कर पाते, तो वो Burnt Out की कैटेगरी में आएगा। डिप्रेशन के लिए बाकायदा जो नौ क्राइटेरिया हैं वो होने चाहिए, पर दोनों में एक ख़ास फ़र्क है, खासकर डिप्रेशन में। डिप्रेशन काफ़ी सारे लोगों को लगता है कि हर बार स्ट्रेस की वजह से होता होगा, जबकि दोस्तों ऐसा सही नहीं है। काफ़ी समय जो है डिप्रेशन बिना किसी स्ट्रेस के हो सकता है। और treatment पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखें तो एक ख़ास डिफरेंस है। जब आप छुट्टी पे जाएंगे या वेकेशन पे जाएंगे, मान लीजिए कोई सात दिन की छुट्टी पे चला गया, तो वो जो है बहुत रिलैक्स फील करेगा, चिल फील करेगा, उसे बहुत मज़ा आएगा, उसे लगेगा दुनिया ही कुछ और है। जैसे मुझे एक अच्छा से याद है, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट था लड़का, I think he was twenty six और ट्वेंटी सेवन ईयर्स की एज थी। वो अच्छी पोस्ट पे काम कर रहा था और जिस लगन से वो काम कर रहा था वो पाँच साल में सी एफ ओ बन सकता था अपनी कंपनी का, जैसा उन्होंने मेरे साथ शेयर किया। और वो लगातार जब जॉब पे काम कर रहे थे तो उसकी वजह से वो बोलते थे मुझे खाने का टेस्ट नहीं आता, और उनको लैपटॉप मिला हुआ था एप्पल का और आई मैक बोलेंगे जैसे, आईफोन मिला हुआ था, तो वो बहुत खुश थे एक्चुअली। और पे पे पैकेज भी जो उनकी फ़ादर की आखिरी पे थी उससे भी कहीं ज़्यादा था। तो उसकी वजह से क्या हुआ, मैंने उनको बोला कि आप ना पंद्रह बीस दिन की छुट्टी ले लो या महीने की छुट्टी ले लो। तो मैंने उनको छुट्टी लिखी। जब छुट्टी लिखी तो उन्होंने मुझे फ़ोन करके बताया कि आज पाँच दिनों बाद मुझे खाने का स्वाद आ रहा है और अब मुझे अच्छा लग रहा है, मेरा बात करने का मन कर रहा है। और उनकी सगाई भी हुई थी, तो उस लड़की से भी वो बात नहीं करते थे। अब उनको उस लड़की से बात करने में भी मज़ा आने लगा था। तो जब वो दोबारा आए तो मैंने कहा अब क्या होगा? कहते हैं वही जॉब मुझे दोबारा ज्वाइन करनी पड़ेगी। मैंने कहा क्या आपको वो जॉब अच्छी लगती है? कहते अच्छी तो नहीं लगती। तो मैंने कहा हो सकता है कि आपको शायद जॉब चेंज कर लेनी चाहिए, क्योंकि कुछ सिचुएशंस तो ऐसी हैं जिनमें हम कुछ नहीं कर सकते। जैसे आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, आप नीट की तैयारी कर रहे हैं, जेईई मेंस की तैयारी कर रहे हैं, या तो आप उसके लिए मेहनत करें और रिज़ल्ट पाएँ। अगर आप Burnt Out हो जाते हैं और नहीं कर पाते हैं तो फिर रिज़ल्ट नहीं आ पाएगा। बट कुछ चीज़ें हैं जहाँ हमारी चल सकती है। बट यहाँ पे क्या हुआ था, उसके फादर अचानक कुर्सी से खड़े हो गए, क्योंकि बेटे की इतनी सारी तनख्वाह और वो सारी चीज़ें। बट ज़िंदगी को संभालना या जीना भी जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसको मैनेज कैसे करना है, इसमें हमें टाइम मैनेज करना पड़ेगा, अपनी नींद का, अपने खाने का, अपने एक्सरसाइज का, अपने रिलेशनशिप का, या अपना मी टाइम भी होना चाहिए। इसमें वो जो बेसिक फंडे होते हैं जो बोलते हैं मेडिटेशन करना चाहिए, रिलैक्स करना चाहिए, एक्सरसाइज करना चाहिए, ये सारी चीज़ें जो हैं हमें मिलके मदद करती हैं बेटर मूड को करने के लिए, तो हमें Burnt Out नहीं होगा। वैसे नॉर्मली एग्जांपल में क्या होता है कि अगर आप फ़ोन देखते हैं, जैसे मैं ही एक डॉक्टर हूँ, तो मुझे मैं पेशेंट भी देख रहा हूँ और मुझे कॉल्स भी आ रहे हैं, तो हमारा सिस्टम क्या होता है कि मैं हर दो तीन घंटे के बाद कॉल्स को देख लेता हूँ, फिर मैं इकट्ठी चार पाँच कॉल्स कर लेता हूँ। अगर मैं हर पेशेंट के बाद कॉल करता हूँ तो मुझे ना दिमाग घूमने लग जाता है, क्योंकि मैंने वो भी ट्राई किया, मैंने ये भी ट्राई किया कि लास्ट में कॉल करूँ तो उससे लोग परेशान हो जाते हैं। तो इसलिए आपको अपनी सिचुएशन के हिसाब से अपना टाइम मैनेज करना पड़ेगा कि कौन सा काम कब करना है। अब ये मेरा टाइम है, जैसे आ, जो अब मेरा ये खेलने का टाइम है, या मेरा टीवी देखने का टाइम है, या मेरा सीरीज़ देखने का टाइम है, या मेरा घूमने का टाइम है, तो आपका टाइम फिक्स होना चाहिए। ये काम का समय है और ये मेरा समय है, तो उससे आपको ज़िंदगी में थोड़ा सुकून मिलेगा। उसके बाद नींद बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सबसे पहले क्या होता है, हम नींद को कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं। हम स्टूडेंट होते हैं तो हम इंस्टाग्राम या फ़ोन को कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते, बट हम नींद को कॉम्प्रोमाइज़ करना चाहते हैं अगर हम तैयारी करते हैं। हम प्रोफेशनल होते हैं तो हम व्हाट्सएप ग्रुप या फेसबुक को कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते, बट हम नींद को कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं। फीमेल्स भी होते हैं, कई बार वो जो वर्किंग है या हाउस वाइफ भी हैं, वो रात को लेट लेट तक जगती हैं, फिर सुबह पाँच बजे फिर खड़े हो जाती हैं। ये ह्यूमनली पॉसिबल नहीं है, उसमें Burnt Out तो होना ही है। तो इसलिए नींद के छः से नौ घंटे जितने भी आपको चाहिए वो आपको चाहिए ही चाहिए। उसके बाद खाना, अब ये प्रवचन देने वाली बात हो जाएगी, बट हेल्दी खाना जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एक तरफ से आप Burnt Out हो रहे हैं, उस तरफ दूसरी तरफ से आप ड्रिंक कर रहे हैं या स्मोक कर रहे हैं या आप जंक फूड खा रहे हैं जिसमें पिज़्ज़ा मंगा रहे हैं, बर्गर मंगा रहे हैं, उस समय खाते हुए तो आपको मज़ा आएगा, बट आने वाले टाइम में आपको मज़ा नहीं आएगा। फिर एक्सरसाइज करना, लोग बोलेंगे कैसी बात कर रहे हो, एक बंदा Burnt Out हो रहा है आप एक्सरसाइज की बात कर रहे हो। मैं बात कर रहा हूँ पाँच पाँच मिनट के दस चार ब्रेक्स की, मतलब बीस मिनट। अब पाँच मिनट का ब्रेक तो इंसान कभी भी ले सकता है। अगर वो बाथरूम के लिए भी उठता है तो वो घड़ी के पाँच मिनट खड़ा होकर अगर सैर कर लेता है, थोड़ी स्ट्रेचिंग कर लेता है, थोड़ा लेफ्ट राइट हो जाता है। खैर हमारे रनिंग चैनल पे वीडियो भी है Mobility & Balance का, मैं देखूंगा लिंक लगा दूंगा इसके नीचे। तो आप पाँच पाँच मिनट का ब्रेक ले सकते हैं, उसमें भी एक्सरसाइज कर सकते हैं। तो सोना समय पे, हेल्दी खाना, एक्सरसाइज करना, टाइम को मैनेज करना, रिलेशनशिप में टाइम बिताना, आप चाहे वो वीकली बेसिस पे हो, दिन में आधा घंटा निकालना हो, या दो या तीन महीने बाद या छः महीने साल में छुट्टी पे जाना हो, या किसी की शादी पे जाना हो, अगर हम ये सारे चीज़ें करते हैं तो हम Burnt Out से बच सकते हैं। जैसे मैं खुद बारह साल टीचर रहा हूँ एम बी बी एस स्टूडेंट्स का, जो M.D. की एंट्रेंस की तैयारी करते हैं, तो उसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं उनको बोलता था कि दस आवर्स ना बड़े स्वीट होते हैं, कि आपने ज़्यादा ही मेहनत करनी है तो बारह घंटे पढ़ लीजिए, सोलह सत्रह मत पढ़िए। या आपको लगता है कि आप बहुत सुपर इंटेलिजेंट हैं तो आप आठ से दस घंटे पढ़ लीजिए, बट दस घंटे is very sweet spot, because उसमें क्या होता है आपके पास थोड़ा सा पर्सनल टाइम भी रहता है और आप एफर्ट भी लगा सकते हैं। तो उसको आप लगातार जो है सात आठ महीने भी मेंटेन कर सकते हैं, और आखिरी के दो महीने में, तीन महीने में आप चार चौदह घंटे या बारह घंटे अगर आपसे हो पाता है तो आप वो भी कर सकते हैं, वो भी प्रैक्टिकल है। बट कई बार बच्चे क्या करते हैं, वो तैयारी कैसे करते हैं, छः घंटे पढ़ रहे हैं, चार घंटे पढ़ रहे हैं, तो ना वो इधर के रहे और ना वो उधर के रहे, ना उन्होंने मज़े किए और ना उन्होंने ढंग से पढ़ाई की। फिर जब रिजल्ट आता है तो बहुत परेशानी होती है, फिर वो चाहे एंट्रेंस का हो, चाहे जॉब हो, चाहे लाइफ हो, चाहे फैमिली हो। तो अगर आप अच्छे से बैलेंस करेंगे तो आप Burnt Out से बच सकते हैं। और कभी कभार Burnt Out भी स्ट्रेस बन सकता है जो कि डिप्रेशन में चले जाए। फिर डिप्रेशन में तो वही होगा, मन की उदासी, किसी चीज़ में मन न लगना, थकावट या कमज़ोरी महसूस करना, गिल्ट फीलिंग्स आना, कंसंट्रेशन की प्रॉब्लम, नींद, भूख, मरने के ख्याल, तो ये सारी चीज़ें चीज़ें हैं, ये फिर डिप्रेशन है। और ये बिना किसी टेंशन के भी हो सकता है, किसी स्ट्रेस की वजह से भी हो सकता है, मौसम की चेंज की वजह से भी हो सकता है, बाइपोलर का पार्ट भी हो सकता है, डिप्रेशन के साथ साइकोसिस भी हो सकता है, और भी बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। इस केस में ऐसा होगा कि कई बार अगर डिप्रेशन बिना किसी स्ट्रेस के है, स्पॉन्टेनियस है या सीजनल है, तो अगर आप छुट्टी पे भी ले जाएँ तो बहुत बार घर वालों की ये सोच होती है कि अगर इसको हम छुट्टी पे ले जाएंगे ना तो ये ठीक हो जाएगा। उसमें बजाय पेशेंट के ठीक होने के फैमिली वाले Burnt Out हो जाते हैं, क्योंकि उन्होंने पैसा भी खर्च किया, टाइम भी खर्च किया। क्योंकि डिप्रेशन में क्या है, जो दिमाग के केमिकल हैं खुशी के, वही कम हो गए हैं, तो उसकी वजह से इंसान, और अगर हम treatment भी देते हैं या साइकोथेरेपी भी करते हैं या psychologist के पास भी जाते हैं तो थोड़ा समय लगता है, जो समय एक से तीन महीने का भी हो सकता है, खासकर एक से दो महीने में हो जाता है, बट अगर थेरेपी कराते हैं तो एक से तीन महीने का समय भी हो सकता है। तो that is very very important to understand कि अगर किसी का Burnt Out है तो उसे ब्रेक की ज़रूरत है, टाइम मैनेजमेंट की ज़रूरत है, और अगर किसी को डिप्रेशन है तो उसे प्रॉपर Psychiatrist या psychologist की ज़रूरत है। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आप समझ पाए होंगे कि Burnt Out जो है वो लाइफ के बाहर से आ रहा है, मतलब कोई स्ट्रेस है जो हमें परेशान कर रही है, जिसको हम मैनेज तो कर पा रहे हैं बट एक लेवल के बाद कहीं ना कहीं हम थक जाते हैं, बोर हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। बट डिप्रेशन जो है वो अंदर से भी आ सकता है, जिसमें न्यूरोकेमिकल्स कम हो गए हैं, सेरोटोनिन जैसे, और सीजनल भी हो सकता है, स्ट्रेस की वजह से भी हो सकता है, मल्टीपल रीजंस हो सकते हैं उस केस में फिर। बट नौ में से पाँच क्राइटेरिया प्रेजेंट होने चाहिए और दोनों के treatment में डिफरेंस है। Burnt Out में तो फ्रेंड्स के साथ चिल आउट करना ही बहुत अच्छा treatment हो सकता है, किसी प्रोफेशनल हेल्प की भी ज़रूरत ना पड़े। लेकिन अगर आपको कोई ऐसी जॉब करनी पड़ रही है या आप किसी ऐसी सिचुएशन में हैं जिससे आप बाहर ही नहीं निकल पा रहे और आने वाले समय में भी लग रहा है कि कुछ महीने या कुछ साल लग जाएंगे, तो उस केस में भी प्रोफेशनल हेल्प लेना जो है वो एडवाइजेबल रहेगा। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, धन्यवाद।